हम लोग जब कल रात सो रहे थे तो अमेरिका ने एक कांड कर दिया। कांड ये कि वहां के केंद्रीय बैंक ने अपने interest rate को बढ़ा दिया। कितना बढ़ाया? 75 बेसिस पॉइंट, यानी 0.75%। और दिक्कत होगी अब हम लोगों को। देखिए, गणित और संतुलन ये कहता है कि जब जब अमेरिका के केंद्रीय बैंक में इस तरह की बढ़ोतरी होती है, इसका असर बस अमेरिका में नहीं पड़ता, उसकी ताप दुनिया के सभी बड़े छोटे देश झेलते हैं और हम भी ये ताप झेलेंगे। इसकी बहुत गुंजाइश है। लेकिन पहले अमेरिका वाली घोषणा देखते हैं। अगस्त में यूएस में इन्फ्लेशन के आंकड़े 8.3% आए थे, जो कि लोगों की सोच से कई गुना ज़्यादा थे। तो लोगों को अंदाज़ा था कि रेट बढ़ेगा, बढ़ भी गया। रेट बढ़ाकर बयान भी दिया गया। रेट्स में बढ़ोतरी के बाद फेड के चेयरमैन जेरोम पॉवेल ने कहा, यह अमेरिकी परिवारों और व्यवसायों के लिए दाम को स्थिर करने में मदद करेगा। पॉवेल ने आगे कहा कि दाम को स्थिर रखने की जिम्मेदारी फेडरल रिजर्व की है और दामों के स्थिर न होने से अर्थव्यवस्था किसी के लिए कारगर नहीं होगी। लेकिन यह अमेरिका द्वारा की गई पहली बढ़ोतरी नहीं थी। इसी साल ये पांचवी बार किया गया इजाफा है और अब वहां पर ब्याज दरों में कुल 3.25% का इजाफा हो गया है। कैसे, कब, कितना हुआ वो भी जान लेते हैं। 17 मार्च 2022 को 25 बेसिस पॉइंट यानी कि 0.25% से 0.50%। 5 मार्च 2022 को फिर हुआ 50 बेसिस पॉइंट का यानी कि 0.75% से 1%। 16 जून 2022 को हुआ 75 बेसिस पॉइंट यानी कि 1.5% से 1.75%। 27 जुलाई 2022 को फिर हुआ 75 बेसिस पॉइंट का यानी कि 2.25% से 2.5%। 21 सितंबर 2022 को फिर हुआ 75 बेसिस पॉइंट का यानी कि 3.00% से 3.25%। लेकिन हमारे और आपके लिए ये क्यों ज़रूरी है? चाहते तो ब्रशअप कर कह सकते थे कि अमेरिका का मामला है, वही लोग अपना देख लेंगे, लेकिन नहीं, आपको इसके कोर में जाना होगा और शुरुआत करनी होगी इस बात से कि ब्याज दरों में बढ़ोतरी होती क्यों है। इसलिए होती है ताकि महंगाई को कंट्रोल किया जा सके और मार्केट में करेंसी का सर्कुलेशन कम हो। ऐसे समझिए कि दुनिया भर की जो अर्थव्यवस्थाएं हैं उनकी हालत गड़बड़ है। क्यों? क्योंकि महंगाई है और इस महंगाई के साथ ही ब्याज दरें भी कम हैं। अब ब्याज दरों के कम होने से एक बात ये होगी कि एक बड़ी संख्या में लोग लोन ले सकें, क्योंकि उनको मूलधन के ऊपर जो ब्याज चुकाना है वो कम है। तो मामला लालच देने वाला होगा, हर महीने की ईएमआई बनेगी। लेकिन ऐसे में एक गड़बड़ी होगी। गड़बड़ी ये होगी कि इस ब्याज और किस्त वाले चक्कर में पैसे का फ्लो मार्केट में ज़्यादा रहेगा, यानी कि लोग लोन लेते रहेंगे, ईएमआई भरते रहेंगे, उससे लोगों की मांग बढ़ेगी और ये मांग बढ़कर आपूर्ति से ज़्यादा होगी। डिमांड और सप्लाई में अंतर की जो बात होती है वो बात कर रहे हैं।
अब सबको आलू खरीदना है और आलू कम है तो आलू का क्या होगा? जैसा आपने अमूमन देखा होगा कि आलू का दाम बढ़ जाएगा। यही यहाँ पर भी होगा। डिमांड से कम सप्लाई होने पर चीज़ों के दाम बढ़ जाएंगे, महंगाई आ जाएगी। अब केंद्रीय बैंक ब्याज दरों में बढ़ोतरी करेगा तो क्या होगा? सबसे पहले बैंकों से मिलने वाला लोन महंगा हो जाएगा और लोन के महंगा होने से कम लोन बांटे जाएंगे और इससे मार्केट में करेंसी का सर्कुलेशन कम होगा और जिस डिमांड और सप्लाई के गैप की अभी हम बात कर रहे थे वो थोड़ा कम होगा और महंगाई को काबू में लाया जा सकेगा। ऐसा सोचते हैं केंद्रीय बैंकों में मौजूद लोग। और ऐसा सोचना इसलिए भी समझ में आता है क्योंकि विदेशों में भी जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा अभी भी लोन और ईएमआई के चक्कर में नहीं फंसना चाहता। तो ऐसे में मार्केट में मांग बनी रहेगी और चीज़ों के दाम नियंत्रित होते रहेंगे। अब समझते हैं भारत पर अमेरिका में होने वाले बदलाव का कैसे असर पड़ता है। अब अमेरिका ने रेट बढ़ाया तो अमेरिका की ब्याज दर और भारत की ब्याज दर में अंतर कम हो जाएगा। अब ये अंतर कम होगा तो विदेशी करेंसी के दम पर जो व्यापार होगा उस पर असर पड़ेगा और अमेरिका में चेंज होगा रेट तो भारत से करेंसी बाहर जाएगी, इससे रुपए की कीमत और गिरेगी। मतलब $1 के मुकाबले ज़्यादा रुपए मिलेंगे। आज ही $1 81 रुपये के आसपास है, तो जो सामान हम आयात करते हैं जैसे तेल, गैस और दूसरी चीज़ें, उसका दाम भागेगा। और तेल को ईंधन की तरह इस्तेमाल करके डिलीवर किए जाने वाले सामान, मतलब जिसमें लगभग सब कुछ शामिल है, वो भी सब महंगा होंगे। फिर हमारा रिजर्व बैंक क्या करेगा? रेट में बढ़ोतरी, जिससे हमारे यहाँ भी ब्याज दरें बढ़ेंगी और महंगाई को कम करने की दिशा में काम किया जाएगा, ये भी दावा आएगा। और साथ में भारत में जो विदेशी मुद्रा कोष है उसको भी भरा पूरा करने में मदद मिलेगी। भारत 3 बार तो कर ही चुका है ये बढ़ोतरी, मिला जुला कर 140 बेसिस पॉइंट की। अब उधर नई बढ़त हुई है तो इधर भी हो सकती है। तो ये था आज का kharcha pani, इसे लिखा था हमारे साथी सिद्धांत ने। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।
Lallantop का सबसे ठस, ठेठ और ठसकदार बेबी आ गया है Lallantop का पॉडकास्ट जिसका नाम है बाजा, और ये बजेगा सिर्फ Lallantop ऐप पर।